Hello friends, myself drsuniltanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम बात करेंगे what is ideally age of rhinoplasty, rhinoplasty की क्या एज आइडियल एज है। पर दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय-समय पे मिलता रहे। दोस्तों आइडियली जो एज राइनोप्लास्टी की अगर हम बात करते हैं मेल पेशेंट के अंदर, तो, अ, आइडियल जो एज है वो करीब 16 टू 17 ईयर आइडियली एज जो मेल पेशेंट में है। और अगर फीमेल पेशेंट की बात करते हैं तो आइडियली हम ये मानते हैं कि उसको पीरियड्स आने के बाद यानी 14 टू 15 पे जो है वो राइनोप्लास्टी हम यूजुअली कर सकते हैं। अ, दोस्तों इस एज के बाद ये एज आइडियली क्यों चुनी जाती है राइनोप्लास्टी के, because इस एज में पेशेंट जो है emotionally and physically fully develop हो जाता है। अगर पेशेंट के लिए कोई ग्राफ्ट की ज़रूरत होती है तो वो भी हम हार्वेस्ट कर सकते हैं। और पेशेंट जो है उसके चेहरे पे जो बदलाव आता है, उसकी जो nose में जो बदलाव आता है, उस बदलाव को, अ, जो है, अ, रिसेप्टिव करने के लिए जो है वो प्रिपेयर हो जाता है। इसलिए आइडियली ये एज यूजुअली चूज की जाती है। ऐसे अगर हम दोस्तों देखते हैं तो दूसरा पहलू ये है कि बहुत बार अगर जो nose की आपकी जो विकृति है, nose की जो डिफॉर्मिटी है, उसके कारण अगर nose से कंप्लीट नेजल ब्लॉकेज रहता है, आपको बिल्कुल भी ब्रीदिंग नहीं आती है, तो ये जो Rhinoplastysurgery है वो हम जो है चाइल्ड एज ग्रुप यानी 8 साल से लेके और 13-14 साल के बीच में भी हम यूजुअली लोग करते हैं। अ, उसको पीडियाट्रिक राइनोप्लास्टी बोला जाता है। इन पीडियाट्रिक राइनोप्लास्टी अगर जो बच्चे की जो डिफॉर्मिटी और जो विकृति है उसके कारण उसको कंप्लीट नेजल ब्लॉकेज रहता है, उसको ब्रीदिंग नहीं आता, तो हम जो है 14-15 साल के बाद या 17 साल तक उस विकृति का ठीक करने का इंतज़ार नहीं कर सकते, क्योंकि उस विकृति के कारण उसके शरीर पे बहुत सारे और कॉम्प्लिकेशन और दुष्परिणाम होते हैं। इसलिए हम उसको पीडियाट्रिक एज में भी यानी करीब करीब जो है वो 8-9 साल 10 साल पे भी पीडियाट्रिक एज में जो राइनोप्लास्टी कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को ये होता है कि ये तो बच्चा है, अभी तो ये डेवलप होगा, अभी 17 साल पे इस प्रोसीजर को किया जाएगा। दोस्तों ऐसा नहीं है। आ, और अगर दोस्तों दूसरा पहलू देखते हैं तो बहुत बार किसी 50 ईयर ओल्ड को भी कोई nose में प्रॉब्लम है और उसने आज तक nose डिफॉर्मिटी का ट्रीटमेंट नहीं कराया, राइनोप्लास्टी नहीं कराई, तो वो भी राइनोप्लास्टी करा सकता है। That means rhinoplasty की ऐसे कोई एज फिक्स नहीं है। अगर आप 60 ईयर ओल्ड हो तो भी आप राइनोप्लास्टी करा सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि आपके प्रीवियस टाइम में आपको उस सर्जरी का नॉलेज नहीं था, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं थी, आपकी अवेयरनेस नहीं थी। सो एज सच ऐसे कोई एज ऐसा फिक्स नहीं है कि इस एज में हम नहीं करा सकते। सो राइनोप्लास्टी डिपेंड करता है कि जो हमारी डिफॉर्मिटी है दैट इज प्योरली कॉस्मेटिक और फंक्शनल और बोथ।
अगर आपकी फंक्शनल है, हमारा nose का जो ब्रीदिंग का काम सफ़र हो रहा है, तो ये जो Rhinoplasty सर्जरी है वो हम प्रीवियस यानी पीडियाट्रिक एज ग्रुप में भी कर सकते हैं। एंड रेस्ट जैसे गर्ल्स और बॉयज़ में हमने डिस्कशन किया, और एट पार हायर एज का कोई फिक्स टाइम नहीं है, हम कभी भी करा सकते हैं। बट दोस्तों राइनोप्लास्टी कराने से पहले हमें ये चीज़ का ध्यान देना चाहिए कि हमारा जो है हम प्राइमरी मोटिवेटेड होना चाहिए, दूसरे के बहकावे में आके नहीं करनी चाहिए। कोई भी जो एज हो, अगर आप प्राइमरीली मोटिवेटेड हो और आपको खुद को लगता है कि मेरे nose में प्रॉब्लम है, तो डेफिनेटली जब हम नया nose बनाते हैं तो आपको बहुत उसमें अच्छा लगेगा और वो रिसेप्टिव भी होगा। लेकिन अगर आप सेकेंडरी मोटिवेटेड हैं, अगर आपको लगता है कि सब लोग बोलते हैं मेरा nose अच्छा नहीं है, सब लोग कहते हैं कि मेरे nose में ये विकृति है, वाइफ कहती है कि हस्बैंड कहते हैं कि मेरा nose अच्छा नहीं है, सो दोस्तों ऐसे में अगर आपने राइनोप्लास्टी कराई तो आप जो है हो सकता है सेटिस्फाई नहीं होंगे। इसलिए पहले आपको खुद को जान लेना है कि मेरे nose में ये विकृति है और ये जब विकृति ठीक होगी मेरा nose ऐसा लगेगा, और उसके बाद जो है आप जो है खुद को भी एक सेटिस्फेक्शन होगा, आपकी लाइफ स्टाइल अच्छी होगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा एंड आपका जो nose है वो डिजीज़ फ्री होगा। सो दोस्तों अगर आपको और कोई इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग राइनोप्लास्टी के आपको पूछना है, आप अपना क्वेश्चंस हमारे कमेंट बॉक्स पे डाल सकते हैं, आपको डेफिनेटली उसका रिप्लाई जैसे आपको मिलेगा। एंड then आपको जो है हमारे इंस्टाग्राम जो है पेज से भी जो है लिंक आपको जो है कर सकते हैं, उसका जो हमारे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। एंड दोस्तों फॉर मोर इन्फॉर्मेटिव आप इस आई बटन पे क्लिक करिए, जिससे आपको जो है नेक्स्ट जो है इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की जानकारी भी आपको मिलती रहेगी। Thank you.